किyes Mmm अर्य उस् Obrigito कॉस्छ में कए कशुर्म ने का की व्यू जो लेप्टाप यह नहीं हो रहा है सवी नहीं हो रहा है और इसका जो चार्जिंग का जो लाइट यह यह तो यह को और देटे हैं तोस दो झांद हो जा depressम भीर चार्ज़र का पर जो अर्जरम मिलार अदै को तो जब भी इसको connect कर रहा है कि यह charger का जो light होता है यह adapter का जो light होता है वो टोटली बंध हो जा रहा है क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है वह आज इस बादे में दिखाऊंगा और टोटल वीडियो आप लोगों को सुट करके दिखाऊंगा क्योंकि चार्ज अगर जा जो charging का जो light बंध हो जा रहा है तो इसका मतलब है laptop में sorting है sorting की वज़ा से laptop का जो light होता है यह टोटली बंध हो जाता है अबर उसका जो charger से चार्जर जो पीनों में जो करेंट हो आपको रिमूब कर देना है फिर चे और charging का light ग्लो हो जाएगा जब भी laptop में करोगे तो चार्जर जो है ज इस्प्रेंस से कह रहा हूँ कि इसका नाइन बोल में sorting है उसी बज़ा से laptop में on नहीं हो रहा है और charger का जो light है बंध हो जा रहा है चलो laptop को एक पर देख लेते हैं तो यह देखिए एक laptop ठीक है और इसमें जब भी इसको लगा रहे हूं तो इसका charging का light ग्लो हो रहा है यह charger का जो चार्जा जे यह स्वाट भी हो सकता है laptop की ठीक है तो अभी इसको दिखाऊंगा कि यह मेरा DC है तो DC को लागा हूं यहां पर लागा दिया हूं और DC बंध है तो DC को भी on करूंगा कि देखेंगे के स्वाटिंग है के नहीं है तो देखिए यह स्वाटिंग है पूरा जालाएंगे उतना ही रिक से के मदर बोट डैमेज होने की और चार्जर भी डैमेज होने की तो अब इसको रिमूब कर दे रहा हूं और बोट को रिमूब करूंगा और बोट में कहां से स्वाटिंग है 19 बोल में वह इस वीडियो में दिखाऊंगा तो आप आप लोग मेरा चैनल को सबस्क्राइब चाहिए तो करना चाहते है तो कर लीजिए नहीं तो बड़ा पस्ता हो गये क्योंकि इस लाइफ प्रैक्टिकल मदर बोट में रिप्यार कब कम लोगी दिखाता है ठीक है इसकिप करके करके दिखाता है ठीक है तो आपका चॉइस रहेगा कि आप सी कर देता हूं को काम मत कर दो होगा कि अभी चेक करूंगा के कहां पर रिक्कत है मुझे लग रहा है ये जो SMDA स्वाटिंग मुझे क्यूं लग रहा है ये तो तो अगर ऐसे टाइब का उन्मीज नाइंटी वोल्ड में अगर स्वाटिंग हो तो पहले जो काम करना चाहिए स्वाटिंग को रिमूब करने से पहले क्या करना चाहिए जो रेम है रेम को रिमूब करना है इसका जो सीपी हो है सीपी को भी रिमूब करना है क्योंकि अगर ना विदा बन बाचकेटर हो सकते हैं कुछ भिवी हो सकते यह सिससे पहले अगर स्वाटीक रिमुब करना चाहथे यह तो इसको । Smooth करो ने इसको रिमुब कर दो पिर इसका स्वाटिं को चेक करो नहीं तो क्या होगा इसका बोड रिपैर होगा की नहीं होगा उसकाथ बता नहीं लेकिन आपका CPU चला जाएगा या RAM भी चला जाए तो इससे पहले इसको पहले इसको रिमूब कर दो फिर इसका अच्छे तरीके से चेक करो कि स्वाटिंग कहां पे स्वाटिंग को कैसे रिमूब को यह आ जाए ठीक है स्टेप बाइस्टेप तो ऐसा मत करो के CPU करने के लिए आपे लॉक है इस लॉक को अच्छे तरकी से नहीं जाना होगे तो CPU रिमूब नहीं होगा CPU डामेज भी हो सकता है तो CPU को हम साइट पे रख देंगे ऐसी जगे रखेंगे कोई प्रॉब्लम ना हो तो यह रागा साप शुत्रा किया खला साथ तो साप शुत्रा करके बाद जो मुझे प्रॉब्लम डाउट हुआ कि यह वाला जो छोटा SMD है यह टोटली डामेज है तो यह दिखाऊंगा कहां पर इस साइट पर यह सेक्शन होगा रेम का सेक्शन हो सकता है तो अभी इसको चेक करूंगा स्टप बाइस्टप तो अभी देखो स्वाटिंग जो लगा मुझे इस SMD को स्वाटिंग लग राए कि कि यह टोरा डेमेज लग रहा है तो एक्शु अभी इसको टेस्ट करने के लिएत्वा क्रीम है रिओक लगा देंगे उस पर। कि यह पर बीओ मौसपेर भी है और उसके उपर अच्छी तरिक की ४ हुप पर देने के पार यह कौन सा हीटिन हो रहा रहा है यह जो भी हीटिंग तो इस जगह मैंने मुझे लग रहा है कि सौटिंगे तो उस से पहले मैंने चेक किया कि पूरा भी कर रहा है कि तो मुझे लग रहा है इसको नहीं कर न चाहि Shoulder obras ऋूसरा कर रहा है कि एक साइड़ कर रहा है क्या है और इसमें दोनों साइड ही बंकर रहा है गया इसका पार्ट नमबर जो है 4423 तो इसको भी रिमूब करूँगा रिमूब करके देखूंगा कि पॉब्लिम जो है इसमें है या दूसरा सेक्षिन में है बुल है ये कि अव्य करोंगा जाएं लिदिक है इसको बाहर mean चेक करेंगए ये सॉंटिंग है ये नहीं है इससे पहले इसका मेन मॉस्पेट भी चेक करेंगे कि यह स्वाटिंग है कि नहीं है तो देखो इसमें स्वाटिंग नहीं है मैंने जो कहा हुई सही हुआ क्योंकि मेन मॉस्पेट में स्वाटिंग नहीं था जो सपूरिंग मॉस्पेट में था और यह बिप नहीं कर रहा है ल ठीके मतलब पहले क्या बात हुआ था कि मैं खुल के दिखाता हूँ उससे पहले में उस जगात पर जो सॉर्टिंग है वह भी एक बद चेक करेंगे कि सॉर्टिंग है कि नहीं है को मेना जो एक्स्टुएंस से यह भी सॉर्टिंग है ठीके इसको भी रिम करना पहले यह वाला को चेक करता हूँ ठीके तो नॉर्मरी यहां पर हीटिंग तो नहीं हो रहा है ठीके और 90 मतलब 90 वोल्ट में फुली अभी सॉर्टिंग है ठीके देख सकते हैं पर पूरा बीप कर रहा है और मुझे लग रहा है कि यह जो SMD यह सॉर्टिंग है क्योंकि सेम मतलब जितने सार SMD है यह सब हीटिंग नहीं होता है ठीके कुछ-कुछ हीटिंग होता है कुछ-कुछ नहीं हीटिंग हो रहा है तो इसको रिमूब करके पता चलाएगा कि सॉर्टिंग नहीं हो रहा है तो मुझे इसका कंडिशन देखके मुझे लग रहा है कि यह सॉर्टिंग है तो इसको तो उपर करके इसको चेक करेंगे कि एक्चुली क्या पार लेखता हुआ यह देखिए SMD को बाहर निकाले अब इसको चेक करूंगा तो देखिए गौर से देखिएगा इसका कोई भी स्वाटिंग नहीं है और यह जो SMD यह स्वाटिंग है बिप करेगा कर देखिए यह जो SMD जुम करिके देखिए ज़र असा देखिए गोर से देखिए SMD पूरा स्वाटिंग है तो इस्वाटिंग की वज़ा से यह पूरी तरीके से काम नहीं कर रहा था तो अभी पर चेक करेंगे इसका जो वोल्टेज है इसको इंपुट करूंगा और इसका श यहाँ पर देखिए इसमें स्वाटिंग अभी नहीं दिखा रहा है कि इसका प्रॉब्लम जो है स्वाटर हो गया अभी पूरी तरीके से यहाँ जो मॉस्पेट है सेकेंडरी मॉस्पेट जो है सब्री मॉस्पेट और एक SMD है इसको यहाँ पर लगाएंगे फिर से चेक करे यहाँ पर देखो बहुत सब्सक्राइब तो इसको क्लीन कर देंगे और मेरा एकी रूल से काम करो ऐसा करो कि नेक्स टाइम कोई बंदा इसको पहाँ चाड़ना पाए कि बोड में काम हुआ की नहीं होई तो टाड़ी फ्रेस रहेगा बोड में और मॉस्टर मॉस्टर अबर नहीं करना चाहिए तो सफ साफ शुत्रा काम करना करेगा ठीक है इसको काम क्या है इसको किसी को भी पता नहीं चलेगा ऐसा कम करना चाहिए बोड एकदम चका चक रहेगा तो इसका बोड पा जो वैलेडी होता है ना कि एक साल यह दो साल में खरब ही हो जाता है या मॉसर मिल रहा है एक सल में खरब होने की चासिस रहता है ओ तो नहीं रहेगा यह एक साल से यह दो साल भी काम करेगा ठीक है जो इतने सारे लेप्टप का इंजिनियर है अगर ऐसे टाइप का काम करेगा तो लेप्टप का जो मदर बुड़ है उसका वैलिडी जो होता है उसको भर जाएगा ठीक है अब्सक्राइब करें दो सल यह कोके कंडिसरमेंट रहता है तो तीन सल हो जाएगा ठीक है तो ऐसा काम करो कि नेक्स टाइम कोई बंदा इसको पैचारणना पाई कि बोर्ड में काम क्क्या है नहीं है इसको ऐसा लागे कि ओ बंदा फ्रेस्ग मदरबोल में काम कर रहा है ऐसा पातिक है और देख सकते हो यहाँ पर कोई भी गंदा नहीं है टौटाली फ्रेस in क्लीन और यह पर थोड़ा इसको अभी साफ सुत्रा करेंगे तो मेरा रूस देखे कोई इंजिनर ऐसे नहीं बोलते है कि साफ सुत्रा काम करो ऐसा करो कि नेक्स टाइम अगर पॉब्लिम हो तो बोट जो है वो फेस रहे तो फेस बोट में काम कर रहा है ऐसा लग लगना चाहिए तो यह पर देख सकतो ब बोट फेस में जहां पर यह काम क्या है अब टेस्ट करऊंगा भी तो अभी देखो अब देखो फुरा मॉस्पर लगाया लाइन मी दिया हो सीपी नहीं लगाया अभी चेक करूंगा कि सौटिंग है यह बंध हो गया अभी देखींगे तो देखींगे यहां पर 19.35 वोटर तो आभी करूंगा इसको CPU लगाएंगे और RAM लगाएंगे रैम लगाएंगे बाद इसमें डिस्प्ले कीबूर्स में चेक करेंगे तब संजेंगे बोर्ड ये 100 परसंट बन गया तिक अभी इसका CPU लगाएंगे तो अभी देखो इसका CPU लगाएंगे और फैन भी लगाएंगे अभी इसको में पावर दूंगा तो पावर द्यार अभी इसको टीगर करना पड़ेगा टीगर करने मतलब इसको स्वाटिंग करना पड़ेगा तो इसको स्वाटिंग करना की जो यह वे लेगाए हूँ कि इसमें कीबूट से देखना परेगा कि टॉटर्च कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो इसमे एंपेर काद्जूम करेगा गॉर्ज से देखिएगा जब भी इसको टिगर होगा एंप्यर लेना इस्टाइब हो जाएगा ओके तो गॉर्जिद देखिएग थो अभी देखो वो डिस्प्ले नहीं लगानिन के बाद यह यह श्रहन हो था कि लिदिस्प्ले लागाया फिर यह बन्त कर नहीं लगाया था कि बाद पर फिर इदिकलि यॉथा था कि कृटी कुछ कुछ लाप अपर Unidos क्या होता है कि जब तक डिस्प्ले नहीं आएगा कीबुद में लाइट नहीं गलो करेगा उसमें डिस्प्ले लागाएंगे फिर इसको डिस्प्ले आएगे यह ओके कंडिसेंट आएगा ठीक है समझ गए तो यह बंद परसंट पर्फटरी के से रिते रहो गए पाचिंग करने तिम्हें रहे है अध